कमलनाथ सरकार में कम्प्यूटर बाबा को खूब सम्मान मिला, राज्यमंत्री का दर्जा भी मिला, लेकिन सरकार बदली, शिवराज सरकार आई तो कम्प्यूटर बाबा के दिन बदल गए, पहले सुविधाय चिनी और उसके बाद राज्यमंत्री का दर्जा भी चिन गया, ह उन्हीं पीम मोदी को कम्प्यूटर बाबा ने पत्र लिखकर कुछ डिमांज की है, जिसमें से एक मांग ये है कि लॉकडाउन के दौरान सभी संतों और पुजारियों के भोजन का प्रबंध हो और महाराश्ट के पालगर की घटना का जिक्र भी किया है और साधुए के साथ म मोब लिंचिंग करने वालों पर सक्त कारवाई की मांग भी की है मोब लिंचिंग की नौबत आ गई है, पूरा संत समाज और जो हमारे पुजारी है, मंदिरों में पुजारी है, वो भी भूके मरने की नौबत आ गई है, वहाँ धीपक भी नहीं जल पा रहे हैं, मैं आपसे अन्रोद करता हूँ कि सादू संतों को पुजारीयों की भोजन की विवस्ता की जाए, उनको राशन दिया जाए, अनिता पूरा शंत समाज कहीं ऐसा ना हो कि भूके से मरने लगें, मैं माने मौदी जी आपसे अन्रोद है कि पुना पत्र लिख करके आपको निवेदन करना चाहता हूँ कि भारत के सभी प्रदेसों में जिला प्रसासन को निवेदन करें, मुखमंदी को निवेदन करें कि कम से कम भोजन पानी की विवस्ता की जाए, जबलकूर से सुमित शर्मा की रिपोर्ट